दो अलग-अलग मासून बच्चीयों के साथ किया गया वलातकार एक आरोपी गिरफतार दूसरा आरोपी पुलिस की गिरफत से फरार बिजनौर अलीगर रेप का मामला अभी ठंडा भी नहीं हुआ कि बिजनौर के बढ़ापुर में एक साथ और आठ वर्ष की दो अलग-अलग क्शेतर की बच्चीयों के साथ बलातकार का मामला प्रकाश में आया है विजनौर जिले के बढ़ापुर थाने इलाके के सिक्का गाव और इस्माइलपुर गाव में एक ही दिन में साथ साल और आठ साल की दो मासून बच्चीयों के साथ बलातकार के मामले में पुलिस ने एक बलातकार के आरोपी तहरे चाचा को पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिस ने सगे तहरे चाचा को गिरफतार कर लिया है। जबकि इसी थाना क्षेत्र के गाउं सिक्का में भी एक परिवार के चाचा ने मासूम बच्ची के साथ जबरन बलातकार किया है। यह आरोपी अभी पुलिस की गिरफत से बाहर है। पुलिस टीम बनाकर इसकी तलाश में जब गई है। पुलिस ने दोनों बच्चीयों को मेडिकल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य के इंद्र नजीवाबाद भेजा है। परिजनों की तहरीर पर पुलिस नारोपियों पर कड़ी से कड़ी कार्यवाही करने की बात कह रही है। आज न्यूस चैनल के लिए बढ़ापूर से मुहमद मोसिं की रिपोर्ट पुलिस पुलिस की गारे बड़ी गारे भी चोटी पी आई तो लड़के गया उसके पिछे पिछे तो भाब हाथ लग लगया प्रदाना काउंटी ना इस बच्ची नगीना खानांतर रहने वाली थी अपनी ताई के साथ बढ़ापूर्ट बढ़ी थी वहां पर उसके सगे तहरे चाचा ने जंगल मली र्यागर के दुसकर्म किया है अभियूत की गिरिफ्तारी कर ली गई है बैहानी करवाई की जानी दूसरा प्रकार्ण भी थाना बढ़ा अंतरगत है जिसमें एक बच्ची जिसकी उम्र आठ साल है उसके साथ उ ड़ियूत के ग़िया है खाली से अबैबली दूसकर्म का प्रियास किया है यह अभियोग मिन्जिक्रट कर लिया गया है अभियोत खर्सारी के प्रयास के द judgment 1 तारी कर दो है कि अ कर पार उरियू था